Hello friends, welcome to my YouTube channel successcompetitivequiz के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो वीडियो जो होने वाला है वो youth book publication का होने वाला है। जैसा कि हमारे चैनल पर आपको लगातार यूथ बुक से संबंधित बहुत सारा वीडियो मैंने आपको बनाया है, तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो जाकर प्रीवियस वीडियो को ज़रूर फॉलो करिएगा और वहाँ पर आप देख लीजिएगा। ये जो आपका यूथ publication का जो बुक है, आपने जितना भी फॉर्म अप्लाई किया होगा, railway technician, A L P, R P F, S I, constable वगैरह, या आपका B S S C inter level या आगामी जो वैकेंसी आने वाली है सी जी एल के लिए, बिहार सी जी एल के लिए, तो उसमें ये साइंस का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का कार्य करेगी। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक आपका है वो आपका भौतिक राशियाँ मतलब फिजिकल क्वांटिटी से संबंधित है। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो चलिए हम लोग आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपको पसंद आता है तो आप ज़रूर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, तो हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ से आप ध्यान दीजिएगा, देखिए पहला क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है। इसमें पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में कौन सी अदिश राशि है। तो अदिश राशि कौन सा हो जाएगा, ये आपका सी नंबर यानी द्रव्यमान हो जाएगा। ठीक है, देखिए मैं सबसे पहले आपको ये क्लियर कर देता हूँ कि इसमें आपको दो चीज़ पढ़ने के लिए रहेगा, अदिश राशि के बारे में जिसे इंग्लिश में कहा जाता है स्केलर क्वांटिटी, ठीक है, दूसरा होता है सदिश राशि जिसे कहा जाता है वेक्टर क्वांटिटी। ठीक है, तो एक अदिश राशि होती है तो दूसरा क्या होता है, सदिश राशि होता है। तो अदिश राशि को इंग्लिश में बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, स्केलर क्वांटिटी, और सदिश राशि को बोला जाता है वेक्टर क्वांटिटी। सिंपल है। अब थोड़ा सा इसका परिभाषा भी थोड़ा सा जान लीजिए, ठीक है, क्योंकि आगे इससे संबंधित बहुत सारा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो पहले आप समझ लीजिए, पहले ध्यान से आप। अगर हम लोग अगर सदिश राशि के बारे में बात करते हैं तो सदिश राशि का कहना है कि जिसमें परिमाण हो, क्या हो, परिमाण। परिमाण कहने का मतलब इंग्लिश में ऐसे मैग्नीट्यूड बोलते हैं। तो जिसमें परिमाण होना चाहिए, ठीक है, क्या होना चाहिए, परिमाण, और दूसरा चीज़ होना चाहिए दिशा होना चाहिए। ठीक है, तो ये दो चीज़ आपका रहेगा ना, तो वो आपका कहलाएगा सदिश राशि। क्या कहलाएगा, सदिश राशि। तो जिसमें परिमाण हो मतलब मैग्नीट्यूड हो, और जिसमें दिशा हो, तो उसी को हम लोग बोलते हैं सदिश राशि। सिंपल। और अगर आपसे पूछे कि बताइए अदिश राशि क्या होता है, तो अदिश राशि के बारे में बस आपको ये ध्यान में रखना है, अदिश राशि कहने का मतलब ये होता है कि जिसमें सिर्फ एक ही हो, मतलब कहने का मतलब ये हो गया कि सिर्फ परिमाण रहना चाहिए, जिसमें सिर्फ आपका परिमाण रहे, सिर्फ मैग्नीट्यूड रहे, तो वो आपका कहलाता है अदिश राशि। ठीक है, सिंपल है, आप समझ चुके हैं। तो हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर एग्जाम्पल के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम्पल में आपका को आपका ये कोई एग्जाम्पल जो आपका जो एग्ज़ाम जो होता है, एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चन जो पूछेगा ना, वो एग्जाम्पल के थ्रू ही पूछेगा, एग्जाम्पल वाला क्वेश्चन पूछेगा।
ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर सी नंबर में देखिए क्या कह रहा है कि द्रव्यमान एक अदिश राशि है। तो वे भौतिक राशियाँ जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, तो उसे हम अदिश राशि कहते हैं। जैसे बस यही मैं आपको इसी के बारे में बता रहा था कि जैसे मैं आपका लंबाई हो गया, दूरी है, द्रव्यमान है, समय है, क्षेत्रफल है, आयतन, कार्य, चाल, आवेश, ये सारा का सारा क्या आएगा, तो ये अदिश राशियाँ हैं। इसके अलावा अगर हम सदिश राशि के बारे में बात करें कि जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होता है, तो उसे हम लोग सदिश राशि बोलेंगे। और जैसे में क्या हो जाएगा, तो वेग, त्वरण, बल, भार, संवेग, विस्थापन, ये याद रखिएगा, ये एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन है, ये आपका बहुत बार एग्जाम में ये सब देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, केवल परिमाण है लेकिन दिशा नहीं है, सिंपल है। तो देखिए अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको सदिश और अदिश के फॉर्मेट में नहीं बताना है आपको, मैंने आपको बोला ना कि ये आपका एग्जाम्पल के थ्रू देगा, तो यहाँ पर जो आपका होगा ये कार्य हो जाएगा, मतलब सिर्फ आपका परिमाण है लेकिन दिशा नहीं होना चाहिए, यानी अदिश राशि के बारे में बोल रहा है। तो यहाँ पर कार्य कौन सा है, था कार्य आपका अदिश राशि हो जाएगा। बाकी आपको जितना भी दिख रहा होगा ना ऑप्शन में, तो वो आपका सदिश राशि होता, मतलब आवेग हो गया, बल हो गया, विस्थापन हो गया, ये सारे कौन सी राशियाँ हैं, तो ये सब सदिश राशियाँ हैं। क्लियर है? ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में किसमें केवल परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होता, फिर वही काम आपका है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर कार्य हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनमें से कौन सी राशि सदिश नहीं है। तो सदिश नहीं यानी अदिश के बारे में पूछ रहा है, तो शक्ति आपका कौन सी राशि है, तो वो अदिश राशि है। ठीक है, बाकी आपको जितना भी ऑप्शन में दिख रहा होगा, बल आघूर्ण है, त्वरण है, विस्थापन है, तो ये सब सदिश राशियां हैं, ये सब याद रखिएगा। अब देखिए थोड़ा सा अगर हम लोग डिस्क्रिप्शन की अगर बात करें तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि जिस भौतिक राशि में मात्रा मतलब परिमाण और दिशा दोनों निहित होता है तो वो तो सदिश राशि होता, मैं तो ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूँ। जैसे में आपका बल हो गया, संवेग हो गया, भार है, विस्थापन है, त्वरण है, बल आघूर्ण, ये सब सदिश राशि है। जबकि ऊर्जा हो गया, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ऊर्जा, विद्युत धारा, दूरी, समय, शक्ति, द्रव्यमान, ये सब कैसी राशियाँ हैं, तो ये सब अदिश राशियाँ हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, कह निम्नलिखित में कौन सा वेक्टर मात्रा नहीं है। तो वेक्टर कहने का मतलब सदिश राशि, मतलब सदिश नहीं है, सदिश नहीं है यानी कहने का मतलब अदिश के बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पर विद्युत प्रवाह क्या हो जाएगा, ये अदिश राशि हो जाएगा। ठीक है, तो बस यही डिस्क्रिप्शन में आपको कह रहा है। ठीक है, तो ये ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं।
140 नंबर में आइए, एक वेक्टर राशि में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं, सही बात है, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होता। निम्नलिखित में से कौन सा अदिश राशि है? तो सिंपल, दाब जो है वो आपका कैसी राशि है? तो वो आपका अदिश राशि है। बाकी आपको ऑप्शन में जितना भी दिख रहा होगा तो वो सब सदिश राशि है, ठीक है। और यही सब डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ था, ये सब डिस्क्रिप्शन हम लोग ऊपर चर्चा कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे उचित विकल्प चुने। तो संवेग क्या होता है? तो संवेग देखिए, संवेग सबसे पहले कौन सी राशि? सदिश राशि है। तो सदिश राशि में क्या होगा? परिमाण और दिशा दोनों निहित होता है, ठीक है। तो ये संवेग जो हो जाएगा आपका सदिश राशि हो जाएगा, यानी परिमाण और दिशा दोनों वाला। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, सदिश राशि का उदाहरण कौन सा है? तो सिंपल है, वेग आपका किसका उदाहरण है? तो सदिश राशि का उदाहरण है। तो ऐसी राशि जिसे व्यक्त करने के लिए परिमाण तथा दिशा दोनों की आवश्यकता होता है उसे सदिश राशि कहते हैं। जैसे वेग है, विस्थापन, त्वरण, ठीक है, ये सब। जबकि द्रव्यमान, ताप, लंबाई, चाल जो हो गया ये सब अदिश राशि है, ठीक है, क्लियर है, ऑल ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहीं पर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है एक सदिश राशि में परिमाण और दिशा दोनों होता है, जबकि अदिश राशि में केवल परिमाण होता है और दिशा नहीं होता। तो निम्न में कौन सी सदिश राशि है? तो आप भी बता सकते हैं सदिश राशि कौन है, बताइए कमेंट बॉक्स में। तो देखिए यहाँ पर विस्थापन जो आपका क्या हो जाएगा, ये सदिश राशि हो जाएगा, सिंपल है। नेक्स्ट, तो यहीं पर ये इसका डिस्क्रिप्शन किया हुआ है, ठीक है, वही चीज़ है जो मैं आगे आगे आपको मतलब पीछे आपको मैं बता चुका हूँ। आगे 144 नंबर में आइए, निम्नलिखित में कौन सी वेक्टर मात्रा नहीं है? तो वेक्टर नहीं है मतलब सदिश नहीं, यानी अदिश के बारे में पूछ रहा है, ठीक है, कौन नहीं है इसके बारे में बताना है, ठीक है, सॉरी वेक्टर मात्रा है, वेक्टर के बारे में बताने के लिए कह रहा है कि कौन वेक्टर है मतलब सदिश है, तो ये आपका कौन हो जाएगा, वेग हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्लियर कर दिया कि सदिश राशि यानी वेक्टर क्वांटिटी क्या है। तो वे राशियाँ जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा भी होती है वह सदिश राशियाँ कहलाती है, जैसे विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, भार, आवेग, विद्युत संवेग। ये आपका उदाहरण वाला याद रखिएगा, इससे ही आपका क्वेश्चन आपको पूछता है। और अदिश राशि में क्या होता है कि वे राशियाँ जिनका केवल परिमाण होता है लेकिन दिशा नहीं होता तो वे अदिश राशियाँ कहलाएगी। जैसे में आपका द्रव्यमान, दूरी, समय, चाल, दाब, कार्य, शक्ति, ताप, आयतन, विभव। ये आप ध्यान में रखिएगा, ये इसी से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। ये अब ये टॉपिक आपका पता है कोई लंबा टॉपिक नहीं है, बहुत छोटा टॉपिक है, ठीक है। तो यहाँ से आपका मुश्किल से एक दो क्वेश्चन आपसे देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं।
क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में किस जोड़े की दिशा हमेशा समान होती है, मतलब किसका डायरेक्शन जो होता है ना वो सेम होता है। तो याद रखिएगा बी नंबर इस सवाल का सही जवाब है, बल और त्वरण, मतलब फोर्स और एक्सेलरेशन दोनों का दिशा क्या होता है, सेम होता है। तो थोड़ा सा हम लोग डिस्क्रिप्शन पर गौर कर लेते हैं। कह रहा है कि बल तथा त्वरण की दिशा हमेशा एक समान होती है, सही बात है। जिन भौतिक राशियों में परिमाण तथा दिशा दोनों निहित होता वे तो सदिश राशि हो जाएंगे। जैसे में आपका बल, त्वरण, वेग, संवेग हो गया। और जिन भौतिक राशियों में सिर्फ परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा नहीं होती है, तो वे अदिश राशि हो जाएंगे। ठीक है, सिंपल है। जैसे में चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन, ये तो ऑलरेडी हम लोगों ने प्रीवियस भी चर्चा कर लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे ध्यान दीजिएगा। कह रहा है कि कुछ राशियों के भौतिक गुण को दर्शाने के लिए उनके परिमाण के साथ दिशा भी निर्दिष्ट होती है। ठीक है, इस प्रकार की भौतिक राशि को क्या कहेंगे आप? तो सिंपल तो है, सदिश राशि कहेंगे। ठीक है, यही सारा कुछ आपका चर्चा किया, ये ऑलरेडी हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है कि निम्न में किसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है? तो दिशा परिमाण किसमें होता है? वो सदिश राशि में होता है। तो आप ये बताइए कि सदिश राशि इनमें से कौन सा है। ठीक है, आप भी कमेंट बॉक्स में आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हो, तो प्लीज़ आप भी कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा संवेग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका वही कह रहा है कि संवेग एक सदिश राशि है क्योंकि इसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है। द्रव्यमान, दूरी और चाल अदिश राशि है क्योंकि इनमें सिर्फ परिमाण होता है, सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, निम्न में कौन अदिश राशि नहीं है? तो नहीं है यानी सदिश के बारे में बोल रहा है, तो यानी बल हो जाएगा, सिंपल है। ठीक है, तो याद रखिएगा यहीं पर यहाँ डिस्क्रिप्शन में बोल रहा है कि कौन सदिश, ये ऑलरेडी हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और देखिए ये इस चैप्टर का, इस टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है। कह रहा है कि कार्य में क्या निहित होता है, तो कार्य में आपका एक नंबर होगा। ठीक है, कोई दिशा नहीं होता, सिर्फ परिमाण होता है। तो यानी यहाँ से तो हम लोग ये तो सीख गए कि कार्य जो होता है वो अदिश राशि है, और अदिश राशि में केवल परिमाण होता है, उसमें दिशा नहीं होता है। तो इस सवाल का जो सही राइट आंसर होगा वो एक नंबर होगा। ठीक है, तो हम लोग इस टॉपिक को कंप्लीट कर चुके हैं। अगर इससे क्वेश्चन अगर आपसे पूछता है तो एग्ज़ाम में, ठीक है, तो आपसे बन जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल हम लोग वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। अगला जो आपका टॉपिक जो स्टार्ट होगा वो यांत्रिकी होगा, मैकेनिक्स होगा। इससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलता है। ठीक है, बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप ज़रूर वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको करंट अफेयर जो प्रतियोगिता दर्पण है वो भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल के बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिल सके, ठीक है। तब तक हम लोग वीडियो यहीं तक रहने देते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।